हाँ जी, गुड इवनिंग। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि कैसे Tax Evasion, जो कि लोगों को लगता है कि वो उनके पैसे बचाने में उनको हेल्प करेगी, हमेशा हेल्प करती नहीं है। अगर लॉस के बारे में आपको नहीं पता है तो करोड़ों रुपए का आपको नुकसान हो सकता है। मैं आपको एक इवेजन की केस स्टडी बना के दिखाता हूँ और वहाँ पे दिखाता हूँ लोग अगर सोचे समझे बिना ये वाली चीज़ कर जाएंगे तो कैसे उनको दिक्कत हो सकती है। ध्यान से सुनिएगा। मान के चलिए मैंने कोई कमर्शियल Building के अंदर कोई प्रीमाइसेस को, कोई फ्लैट को या फिर पूरी की पूरी Building को खरीदा है। कितने में खरीदा है? मैंने सेवन्थ ऑफ जून 2005 को ये वाली Building खरीदी थी फॉर 40 करोड़ रुपीस। कमर्शियल है लेकिन मेरे बिजनेस के लिए यूज़ नहीं करी जाती है। मैंने वैसे ही इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए खरीदी है कि आने वाले टाइम में इसकी वैल्यू इंक्रीज होएगी। वैल्यू इंक्रीज जैसे ही हो जाती है, जब भी मैं बेचूंगा तो मुझे कुछ ना कुछ इनकम हो जाएगी। मेन बिजनेस नहीं है मेरा, लेकिन इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए वाली चीज़ मैंने खरीद रखी है। अब होता क्या है, आने वाले टाइम में एक्चुअली वैल्यू इंक्रीज हो जाती है और मैंने यही वाली Building को अब एटीन्थ अगस्त 2022 बहुत रिसेंटली कितने में बेचा है, 70 करोड़ में बेचा है, मान के चलिए। तो अब मेरे हाथ में ना दो ऑप्शंस निकल के आती हैं, पहली इवेजन वाली, दूसरी विदाउट इवेजन वाली। इवेजन वाली ऑप्शन क्या निकल के आती है, मैं ये Building जो कि मैं बिजनेस के अंदर यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं दिखाने लग जाऊँ कि मेरे बिजनेस के अंदर ये वाली चीज़ यूज़ हो रही है। अगर मैं ये करने लग जाऊँगा तो मेरी गलत इंटेंशन क्या होगी? मेरी इंटेंशन होगी दैट ये दिखा के कि ये वाली, ये वाली जो Building निकल के आती है मेरे बिजनेस के अंदर यूज़ हो रही है, मैं डेप्रिसिएशन क्लेम करने की कोशिश करूंगा जो कि कमर्शियल बिल्डिंग्स पे कितने रेट पे मिल जाती है, 10% के रेट पे मिल जाती है। तो मेरे बिजनेस के जो भी एक्टिव प्रॉफिट्स निकल के आते हैं, अगर ये 40 करोड़ की मैंने चीज़ खरीदी है और मुझे हर साल रफली 4 करोड़ रुपीज़ डेप्रिसिएशन की तरह क्लेम करने को मिलेंगे, तो मेरे ऊपर जो भी इनकम टैक्स का रेट लगता है, मान के चलिए इफेक्टिवली 40% का रेट लगता है, मैं हर साल 1.6 करोड़ रुपीज़ बचा पाऊंगा। तो प्रॉपर्टी की वैल्यू भी इंक्रीज हो रही है, डेप्रिसिएशन भी मुझे मिलने लग जाएगी, बस इतना सा झूठ बोल के कि ये Building मेरे बिजनेस के अंदर यूज़ हो रही है जबकि एक्चुअली यूज़ नहीं हो रही। क्या मुझे ये काम करना चाहिए? एथिकली छोड़िए कि एथिकली आपको इवेजन करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, मैं कह रहा हूँ रैशनली भी आपको ये वाला काम नहीं करना चाहिए क्योंकि पैसे आपके बचेंगे नहीं। यही वाले केस के अंदर मैं आपको अभी डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा कि अगर मैंने झूठ बोला कि ये Building मेरे बिजनेस के अंदर यूज़ हो रही है तो ये मुझे प्रॉफिट की जगह 20 करोड़ रुपीस का लॉस ये जनरेट कर देगी taxes के नाम पे। Taxes में 20 करोड़ रुपीस मुझे ज़्यादा देने पड़ेंगे, कम नहीं देने होंगे। डेप्रिसिएशन से फ़ायदा नहीं होने वाला। क्यों नहीं होने वाला, बहुत ध्यान से देखिएगा। आपके पीजीबीपी और कैपिटल गेन्स के बहुत सारे प्रोविजंस प्रैक्टिकली रिवाइज हो जाएंगे और आपको पता चलेगा प्रैक्टिकली कौन लोग क्या करते हैं, क्यों करते हैं और क्यों नहीं करनी चाहिए वो चीज़ें उनको। देखिए, लेमैन के पर्सपेक्टिव से सोच के मैंने आपको बताया, यहाँ पे अगर ये वाली Building को मैं बिजनेस के अंदर दिखाने लग जाता हूँ, डेप्रिसिएशन मिलेगी, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल चीज़ लगती है, 1.5 करोड़ रुपए के आसपास हर साल मैं बचाने लग जाऊँगा taxes में, लेकिन फ़ायदेमंद नहीं होने वाला। क्यों समझिए। पहला रूट मैंने आपको यहाँ पे दिखा रखा है केस नंबर 1 के अंदर, जहाँ पे डेप्रिसिएशन आप अवेल करते हैं वहाँ पे क्या-क्या होने वाला है वो हम डिस्कस करेंगे। एंड then केस नंबर 2 के अंदर ये देखेंगे कि डेप्रिसिएशन अगर आप नहीं अवेल करते तो 20 करोड़ रुपीस आप कैसे बचा सकते हैं। ध्यान से देखिएगा। केस नंबर 1 के अंदर क्या हो रहा है, डेप्रिसिएशन मैं आपको दिखाता हूँ कैसे मिलेगी, कब मिलेगी और होने क्या क्या वाला है उस केस में।
अगर एसेट मैंने यहाँ पे खरीदी है सेवन जून 2005 को, तो पहली बार डेप्रीसिएशन कौन से साल में मिलेगी? 2005-6 के अंदर मिलने वाली है, ये वाले फाइनेंशियल ईयर में। और कितनी मिलेगी? पूरी की पूरी आधी मिलेगी, पूरी मिल जाएगी। क्यों? यहाँ पे पुट टू यूज पीरियड जो भी निकल के आता है एक्विजिशन वाले ईयर में, वो 180 से ज़्यादा का निकल के आ जाता है, तो पूरी डेप्रीसिएशन मिलेगी। कौन से रेट पे मिलेगी? टेन परसेंट के रेट पे मिलेगी। क्यों? मैंने आपको बताया था कमर्शियल प्रॉपर्टी है, रेजिडेंशियल नहीं है, तो फाइव परसेंट का रेट नहीं होने वाला, टेन परसेंट का रेट होने वाला है। ठीक है जी, रेट के बारे में बात हो गई। यहाँ से चालू करूँगा डिप्रिसिएशन लेनी, धीरे धीरे करके हर साल में थोड़ी थोड़ी डिप्रिसिएशन लेने लग जाऊँगा। कहाँ तक ले पाऊँगा? मैंने एसेट को बेचा है प्रीवियस ईयर 22-23 के अंदर, क्या ये वाले साल के लिए डिप्रिसिएशन मिलेगी? नहीं, ये तो साल के बीच में ही बेच दी गई है एसेट, तो डिप्रिसिएशन मुझे मिलेगी इससे पिछले साल तक, यानी कि 21-22 तक। और अगर आप 21-22 तक कंप्यूट करेंगे कि यहाँ से लेके वहाँ तक कितने साल हो जाते हैं, तो निकल के आते हैं 17 ईयर्स, जिनके लिए अगर आप डब्ल्यू डी वी बेसिस पे टेन परसेंट के रेट पे डिप्रिसिएशन कंप्यूट करेंगे तो कितनी निकल के आएगी? मैंने आपको लिख के बताया, ध्यान से देखिए। प्रीवियस ईयर 5-6 से लेके 21-22 तक 40 करोड़ की एसेट पे अगर आप टेन परसेंट के रेट पे डिप्रिसिएशन कंप्यूट करेंगे तो निकल के आती है कितने की? 33.3 करोड़ की डिप्रिसिएशन यहाँ पे निकल के आ जाती है। परफेक्ट, डेप्रिसिएशन इतने की निकल के आ गई है। और हर साल इस पे ये मानते हुए कि मेरे ऊपर 40% का इफेक्टिव टैक्स रेट लग रहा है, मैंने इसका 40% बचा लिया होगा हर साल में थोड़ा थोड़ा करके। अब बेचे जाने पे क्या होने वाला है, पहले देखिए ये वाली एसेट पे इतनी डेप्रिसिएशन लेने के बाद ये साल में जब भी मैंने एसेट को बेचा है, ये साल के स्टार्टिंग में यानी कि फर्स्ट अप्रैल 2022 को ये वाले ब्लॉक की जहाँ पे ये वाली बिल्डिंग थी, मानते हुए अकेली यही बिल्डिंग है मेरे पास, इस ब्लॉक की डब्ल्यू डी वी क्या होने वाली है? Opening W D V, opening W D V निकल के आ जाएगी आपकी 40 करोड़ माइनस 33.3 विच इज़ 6.7 करोड़ की। तो अप्रॉक्सीमेटली वही फिगर मैंने आपको यहाँ पे लिख के बता रखी है, इतनी ओपनिंग डब्ल्यू डी वी निकल के आ जाती है। अब मैंने क्या करा है, ये वाली एसेट जिस पे मैं झूठ बोल रहा था, मेरा झूठ पकड़ा जाएगा नहीं पकड़ा जाएगा उसके बारे में बात मत करिए, वो बाद में देखेंगे। मैं कह रहा हूँ पकड़ा नहीं भी जाता है ना आपका झूठ, तो भी आपको डेप्रिसिएशन नहीं लेनी चाहिए ये वाली एसेट पे। क्यों? कुछ ही देर में आपको समझ आएगा। तो ये वाली एसेट जिसकी डब्ल्यू डी वी निकल के आती है ओपनिंग डब्ल्यू डी वी 6.7 की, वो मैंने बेची कितने में है? मैंने बेची है 70 करोड़ में। 6.7 की चीज़ अगर आप 70 करोड़ में बेचेंगे तो प्रॉफिट आपका कितने का निकल के आ जाता है? 63.3 करोड़ का निकल के आ जाता है, जिसको बोला जाता है क्या? Short term capital gain. क्यों भाई शॉर्ट टर्म क्यों, लॉन्ग टर्म क्यों नहीं? अगर आप कोई भी एसेट की बात करेंगे जिस पे आपने डेप्रिसिएशन अवेल करी है तो उस केस में आपका ट्रिगर हो जाता है सेक्शन नंबर 50, और वो क्या बोलता है, ये एसेट पे जो भी गेन आएगा बेचे जाने के टाइम पे वो हमेशा ही शॉर्ट टर्म होने वाला है, चाहे एसेट आपने 17 क्या 70 साल के लिए भी होल्ड करी होगी तो भी गेन हमेशा ही शॉर्ट टर्म होने वाला है। तो यहाँ पे निकल के आ जाता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, जो कंप्यूट करने के टाइम पे आपको क्या करना होता है, सेल्स कंसिडरेशन में से माइनस करिएगा ओपनिंग डब्ल्यू डी वी को पूरे के पूरे ब्लॉक की, एंड अगर कोई भी ट्रांसफर के एक्सपेंसेस निकल के आते हैं वो भी माइनस कर पाएंगे, जो कि मेरे केस में मान के चलते हैं कुछ भी नहीं निकल के आते। तो 70 माइनस 6.7 कितने का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकल के आ गया है, 63.3 का। 63.3 का यहाँ पे शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकल के आ गया है, और यहाँ पे डेप्रिसिएशन आपको देखने को मिल रही है 33.3 की। अब फाइनली Taxation की बात करते हैं कि कितना फ़ायदा मुझे हुआ डेप्रिसिएशन पे, कितना मुझे पे करना पड़ेगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे, और नेट बेसिस पे क्या फ़ायदा नुकसान हो गया है। तो देखिए, यहाँ पे जब ये Taxation की बात आएगी तो Taxation को हम देखेंगे, लेकिन यहाँ पे टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसिडर नहीं करा जाएगा। डेप्रिसिएशन पे आप जो भी बचाएंगे धीरे धीरे करके बचाएंगे, एक बार में नहीं बचाएंगे। तो प्रेजेंट वैल्यू यहाँ पे हम कंसिडर नहीं करने वाले। क्यों? क्योंकि पीवी निकालने के लिए आईआरआर पता होना चाहिए, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, और वो हर इंसान का डिफरेंट निकल के आता है। तो हर इंसान के इतने सारे केसेस यहाँ पे देखें, उससे बेटर क्या निकल के आता है, टीवीएम को छोड़ के नेट टैक्स जो भी आपको बेनिफिट होता है वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। टीवीएम खुद से भी आप कंप्यूट कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन आईआरआर आपका कितना निकल के आता है। तो देखिए नेट Taxation क्या होने वाली है। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन जो भी मेरे निकल के आ गए थे, ये कौन से वाले रेट पे टैक्स होने वाले हैं? शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के लिए दो आपके मेजर सेक्शन निकल के आते हैं। या तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपके ट्रिपल वन ए में टैक्स होने वाले हैं, या फिर नॉर्मली एज एन एसएससी आपके ऊपर जो भी रेट लगता है वो रेट पे टैक्स होने वाले हैं। मेरे केस में क्या होगा, ट्रिपल वन ए नहीं लग पाएगा और उसका फिफ्टीन परसेंट वाला रेट मैं नहीं पकड़ पाऊंगा। क्यों? ट्रिपल वन ए के अंदर तीन ही एसेट्स आती हैं और उसमें Building, लैंड ये दोनों नहीं आते हैं। तो मेरे केस में ये वाली जो भी एसेट मैंने बेची है और बेच के जो भी कैपिटल गेन निकल के आया है, पूरा का पूरा वही रेट पे टैक्स होने वाला है जो रेट मेरे ऊपर लगता होगा। और मैंने आपको बताया इफेक्टिवली अगर मेरे ऊपर ये वाला रेट लगता है तो यही रेट पे पूरा का पूरा कैपिटल गेन यहाँ पे टैक्स होने वाला है। और डेप्रिसिएशन पे क्या मैंने बचाया होगा? डेप्रिसिएशन मैंने खर्चे की तरह अवेल करी थी, पीजीबीपी इनकम कम कर दी थी उतने अमाउंट से, और पीजीबीपी इनकम कौन से रेट पे टैक्स हो रही थी? यही रेट पे। तो इफेक्टिवली डेप्रिसिएशन क्लेम करके क्या मैंने इनकम को ये रेट से टैक्स होने से बचा लिया है? बिल्कुल। तो मेरा इतना पैसा बच गया है डेप्रिसिएशन के नाम पे, पे करना पड़ेगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे इतना, बचाया है डेप्रिसिएशन पे इतना। तो नेट बेसिस पे अगर आप चेक करेंगे तो ये पूरी की पूरी ट्रांजैक्शन होने में मुझे बारह करोड़ रुपए का टैक्स पे करना पड़ेगा। यानी कि फोर्टी करोड़ की एसेट खरीदी है, सेवेंटी में बेची है, थर्टी करोड़ का यहाँ पे गेन होने ही वाला था, लेकिन बीच में क्या निकल के आ गया है? बीच में आपका निकल के आ गया है ट्वेल्व करोड़ रुपीस का टैक्स, जो कि आपको पे करना पड़ेगा धीरे धीरे करके, एंड फाइनली यहाँ पे भी कुछ ना कुछ। तो तीस करोड़ का गेन रिड्यूस होके हो जाता है एटीन करोड़ का। ये तो वो कहानी है जहाँ पे आपने डेप्रिसिएशन को अवेल करा है ये झूठ बोल के कि Building आपके बिजनेस के अंदर यूज करी जा रही है। अब बात करते हैं, मान के चलिए आपने झूठ नहीं बोला, उस केस में क्या होने वाला है? उस केस में आपको डेप्रिसिएशन नहीं मिलने वाली, और यहाँ पे देखिए कितना बड़ा फायदा आपको हो जाएगा। आपको लगेगा डेप्रिसिएशन नहीं अवेल कर पा रहा, डेढ़ करोड़ रुपए हर साल नहीं बचा पाऊंगा, इवेंचुअली बहुत ज़्यादा पैसा आप बचा जाएंगे। कैसे? देखिए, अगर आपको डेप्रिसिएशन नहीं मिलने वाली तो ऊपर जो हमने डेप्रिसिएशन का अमाउंट कंप्यूट करा था वो कितना निकल के आएगा? यहाँ पे जीरो निकल के आएगा, कुछ भी नहीं निकल के आएगा। लेकिन आगे की कहानी को समझिए, अब बेचे जाने पे क्या निकल के आएंगे? कैपिटल गेन्स निकल के आएंगे, और वो भी कौन से वाले? लॉन्ग टर्म वाले निकल के आएंगे। शॉर्ट टर्म क्यों नहीं? क्योंकि अब सेक्शन नंबर फिफ्टी आपका एप्लीकेबल नहीं हो रहा, क्योंकि वो एसेट नहीं है जिसमें डेप्रिसिएशन मैंने अवेल कर रखी है, ये तो मेरे बिजनेस की है ही नहीं। मैंने आपको बताया था ना, इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने खरीदी है। और Building की अगर आप बात करेंगे, हर एसेट के लिए टाइम पीरियड डिफरेंट होता है। Building के लिए ट्वेंटी फोर मंथ्स का निकल के आता है, ट्वेंटी फोर मंथ्स के बाद बेचूंगा माना जाएगा लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट को बेचा गया है, उससे पहले बेचूंगा माना जाएगा शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट को बेचा गया है। मैंने सत्रह साल के बाद बेचा है तो लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट मानी जाएगी, एंड कैपिटल गेन पूरा का पूरा जो भी निकल के आता है वो होने वाला है लॉन्ग टर्म।
देखिए कैसे निकाला जाता है। सेल्स कंसिडरेशन उसमें से माइनस करनी होती है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, लेकिन इंडेक्सेशन करने के बाद इंडेक्सेशन का बेनिफिट मिल जाता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे, जो कि शॉर्ट टर्म पे नहीं मिलता है। और इंडेक्सेशन के लिए मैंने आपको कॉस्ट इन्फ्लेशन का जो इंडेक्स निकल के आता है दोनों सालों का, बेचने वाले साल का, खरीदने वाले साल का, दोनों मैंने आपको बता रखे हैं, ये हैं। तो इंडेक्सेशन करने के बाद 40 करोड़ की ये अमाउंट निकल के आ जाता है, जो कि मैं क्या करूंगा, सेल्स कंसिडरेशन में से माइनस करूंगा। और माइनस करके क्या दिख रहा है, गेन निकल के आ रहा है, नहीं लॉसेज निकल के आ रहे हैं। ये जो फिगर निकल के आती है 100 करोड़ से भी ऊपर की निकल के आ जाती है। तो इवेंचुअली मुझे 43.2 करोड़ का लॉस हो रहा है। और ये जो लॉस हो रहा है इसका ट्रीटमेंट क्या होने वाला है Taxation में? ऊपर वाले केस में हमने क्या करा था, डेप्रिसिएशन पे कुछ ना कुछ बचाया था और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे कुछ ना कुछ पे करा था। नेट बेसिस पे पे करना पड़ रहा था हमें अमाउंट, कितने का, 12 करोड़ के आसपास का। यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन नहीं लॉसेज निकल के आ गए हैं, जो कि हम क्या करेंगे आने वाले टाइम में या फिर ये वाले साल में जब भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकल के आते हैं उनसे हम सेट ऑफ कर पाएंगे। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉसेस पे कुछ पे करना पड़ेगा नहीं, बचाएंगे। और कितना बचाएंगे, जब भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपके निकल के आ जाते हैं, डिपेंडिंग ऑन कौन से रेट पे वो टैक्सेबल होने वाले हैं, आप उतना ही पैसा इन लॉसेस को उनसे सेट ऑफ करके बचा पाएंगे। एंड एज्यूमिंग कि वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जिनसे भी आप सेट ऑफ करते हैं वो 20% के रेट पे टैक्स होते हैं, तो 20% आप यही वाले लॉस का बचा पाएंगे, जो कि कितना निकल के आता है, 8.64 करोड़ का निकल के आ जाता है। यानी कि यहाँ पे आपके पैसे बच रहे हैं केस नंबर 2 के अंदर, और केस नंबर 1 के अंदर क्या हो रहा था, यहाँ पे आपको पे करने पड़ रहे थे 12 करोड़ रुपए। तो दोनों के डिफरेंस को अगर आप देखेंगे तो रफली मैं 20 करोड़ रुपीस बचा जाता हूँ। यहाँ पे 12 नेगेटिव निकल के आ रहा था, पे करना पड़ रहा था, यहाँ पे 8 पॉजिटिव निकल के आ रहा है, बच रहा है कुछ ना कुछ, तो 20 करोड़ का फर्क निकल के आ जाता है। तो अगर कोई भी इंसान आपको एडवाइस करता है कि Building आपने ले रखी है, कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है, कुछ भी है, बिजनेस के अंदर झूठ मूठ बोल के दिखाने लग जाइए, एंड झूठ बोल के आप क्या करने लग जाइए, इस पर डेप्रिसिएशन क्लेम करने लग जाइए, मत करिएगा। डेप्रिसिएशन क्लेम करके हो सकता है आपको फ़ायदा नहीं हो रहा हो, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है। अब ये चीज़ आपको बताने के बाद ना कुछ के दिमाग में ये आने वाला है कि उल्टी इवेजन करने लग जाए। अगर हम कोई भी Building को बिजनेस के लिए यूज़ कर रहे हैं तो भी क्या झूठ बोलने लग जाएं कि ये वाली Building हमने बिजनेस के अंदर यूज़ नहीं करी, इन्वेस्टमेंट के लिए खरीदी है, क्योंकि क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है कि डेप्रिसिएशन क्लेम करके फ़ायदा नहीं हो रहा, नुकसान हो रहा है। तो बिजनेस वाली एसेट क्या हम उस पर भी डेप्रिसिएशन छोड़ के ये वाला बेनिफिट ले सकते हैं जो कि केस नंबर 2 के अंदर देखने को मिल रहा है? लीगली तो नहीं ले सकते। क्यों? सेक्शन नंबर 32 जो कि डेप्रिसिएशन के बारे में बोलता है, उसमें एक्सप्लेनेशन इंसर्ट करके सरकार ने बोल रखा है कि अगर आप डेप्रिसिएशन अवेल करने के लिए एलिजिबल होते हैं, यानी कि बिजनेस के अंदर कोई भी एसेट यूज़ करी जा रही है, उस पर हम कह रहे हैं कि डेप्रिसिएशन आपको मिल जाएगी, तो आपकी चॉइस नहीं होने वाली कि डेप्रिसिएशन लेंगे या नहीं लेंगे। डेप्रिसिएशन अगर ले सकते हैं तो लेनी ही पड़ेगी। तो लीगली अगर आप बात करेंगे, बिजनेस के अंदर कोई भी आपकी Building यूज़ हो रही है तो डेप्रिसिएशन वाले रूट पे आपको जाना ही पड़ेगा। बट मैं आपको बोल क्या रहा था, झूठ मत बोलिएगा। अगर डेप्रिसिएशन वाली Building नहीं निकल के आ रही, झूठ मत बोलिएगा, केस नंबर 1 में हो सकता है आके आपको नुकसान हो जाए। And this is what the analysis is जो कि आज वाली केस स्टडी के अंदर मैं आपको करवाना चाह रहा था। I hope आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिला हो और ये भी पता चल गया हो कि डेप्रिसिएशन जहाँ पे मिल जाती है वहाँ पे अवेल करनी मैंडेटरी क्यों करी गई है। अगर मैंडेटरी नहीं करी जाएगी तो काफ़ी केसेस में सरकार को नुकसान भी हो सकता है, जैसे कि केस नंबर 2 के अंदर मैंने आपको दिखाया।
अगली वीडियो में कुछ ना कुछ नया सीखेंगे। Take care of yourself, good night.